दोस्तों आज जो मुद्दा उभर कर सामने आया है वो है शरणार्थियों का मुद्दा। तो दोस्तों एनआरसी लिस्ट यानी नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स पर राजनीति बढ़ गई है, लेकिन वे लोग बेहद परेशान हैं जिनके परिवार के कुछ सदस्यों के नाम इस लिस्ट में है तो कुछ के नहीं। नरेंद्र मोदी सरकार इस पर कार्रवाई करने की तैयारी में है। जानकारी के लिए बता दूं कि एनआरसी की जो दूसरी लिस्ट जारी हुई है उसमें 2,89,83,677 लोगों को वैध नागरिक मान लिया गया है। हाँ लेकिन ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि इसके लिए 3,29,91,384 लोगों ने आवेदन किया था, जिनमें से 40,07,707 लोगों को अवैध माना गया। अब अगर मोदी सरकार इन पर कोई बड़ी कार्रवाई करती है तो 40 लाख से ज्यादा लोग बेघर हो जाएंगे। दोस्तों एनआरसी लिस्ट पर मोदी सरकार की कार्यवाही से होंगे ये बड़े असर। इस कार्यवाही से असम राज्य में अवैध घुसपैठियों के बारे में जानकारी मिलेगी। दोस्तों नागरिकता कानून से अलग असम में असम अकॉर्ड 1985 लागू है, जिसमें यह बताया गया है कि 24 मार्च 1971 की आधी रात से पहले तक राज्य में आने वाले लोगों को भारतीय नागरिक माना जाएगा। अब ऐसे में एनआरसी लिस्ट से बाहर हुए 40 लाख लोगों पर कार्यवाही होती है तो वो मतदान नहीं कर पाएंगे। और तो और नाम शामिल कराने वाले को यह साबित करना होगा कि असम अकॉर्ड के मुताबिक वे असम का निवासी है। जाहिर सी बात है कि अगर 40 लाख लोग बेघर हुए भी तो बांग्लादेश उन्हें कभी स्वीकार नहीं करेगा। ऐसे में दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ेगा।